हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल Investment Yogi पर। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और उसके बाद नोटिफिकेशन में ऑल का बटन जरूर दबाइए ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जब भी कोई IPO आता है तो IPO में हमारी एक्सपेक्टेशन होती है कि हमें लिस्टिंग गेन मिले और साथ-साथ हमें लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म जो भी गेन्स हैं वो हमको मिलते रहें और कंपनियां हमें अच्छा रिटर्न देती रहें। लेकिन अब जब भी हम IPO में इन्वेस्ट करते हैं और खासकर जब हम बात करते हैं रिटेल इन्वेस्टर्स की, जब भी वो IPO में इन्वेस्ट करता है तो उसकी एक्सपेक्टेशन कम से कम लिस्टिंग गेन्स की तो होती ही है। और उसके बाद अगर वो होल्ड करता है पोजिशनली, अगर किसी शेयर को होल्ड करता है तो उस आधार पे वो चाहता है कि उसको ऐसा रिटर्न मिले जो कि वो एक सेटिस्फैक्शन उसको मिले और उस आधार पर वो शेयर बाजार से कुछ पैसा कमा के जाए। तो IPO में इसलिए हम इन्वेस्ट करते हैं कि हमको कम से कम लिस्टिंग गेन मिल जाए और लॉन्ग टर्म में वो शेयर हमें एक मल्टी बैगर शेयर के रूप में वो हमारे साथ हमारे portfolio में लगा रहे और इस तरह से हम एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर बनना चाहते हैं। अब इसके लिए हम करते क्या हैं, हम देखते हैं कि ऐसी ऐसी कंपनियों का हम चुनाव करते हैं जो कि वेल नोन कंपनियां होती हैं, जिन्होंने अपना परफॉर्मेंस दिया होता है और उनके प्रोडक्ट्स हम खुद यूज करते हैं, उनकी सर्विसेज को हम स्वयं यूज करते हैं, तो उसमें हमें डाउट नहीं रह जाता। लेकिन अगर कुछ हाल ही के IPO को अगर हम लोग देखेंगे, उन IPO के बारे में अगर हम उनके परफॉर्मेंस को देखेंगे तो उनका जो परफॉर्मेंस है वो इतना ज्यादा डाउन होता चला जा रहा है कि हमें डाउट हो रहा है कि इन कंपनियों के IPO को सेबी ने अलाउ ही क्यों किया। ये ऐसी कुछ कंपनियां थी जिनको सेबी ने अलाउ किया और इन्होंने मार्केट से अच्छा खासा पैसा उठाया, जबकि ये कंपनियां लॉस में चल रही थी। और कुछ कंपनियां तो ऐसी हैं जो कि अच्छी कंपनियां हैं, अपने सेक्टर की एक डोमिनेटेड कंपनियां हैं जैसे कि LIC. सभी कंपनियों के IPO के परफॉर्मेंस को ध्यान में हम रखते हैं तो इन्वेस्टर्स को यहां से बहुत ज्यादा कुछ मिला ही नहीं। तो आइए देखते हैं उन कंपनियों की जो हाल ही में लिस्ट हुए, उनसे काफी एक्सपेक्टेशंस थी मार्केट की, रिटेल इन्वेस्टर्स की, और अभी तक उन सभी कंपनियों ने रिटेल इन्वेस्टर्स को निराश किया है। फ्रेंड्स, इस लिस्ट में सबसे बड़ा नाम 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड, 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड यानी कि PayTm। PayTm ने इस IPO के माध्यम से अच्छा खासा एक कॉर्पस 18,500 करोड़ रुपए का उठाया और इसमें जो इनका इशू प्राइस था वो 2,150 रुपए था। उस हिसाब से यहाँ पे देखिए इन्वेस्टर्स के वेल्थ के अंदर काफी ज्यादा माइनस हो गया है portfolio में 615 रुपए। ऑल टाइम हाई इनका ऑल टाइम रिटर्न की बात करेंगे तो 60% है। ये जब से लिस्ट हुआ, जब से ये लिस्ट हुआ तब से ही माइनस में ही चल रहा है, कभी इसने 2150 का लेवल टच ही नहीं किया। अब अगर इन इस तरह की कंपनियों को हम देखेंगे तो इन कंपनियों के बारे में एक एनालिसिस करते हुए एक चीज समझ में आती है कि ये कंपनियां लॉस मेकिंग कंपनियां थी, लॉस मेकिंग कंपनियां थी बट विथ प्रॉमिसिंग फ्यूचर। इनका फ्यूचर जो है वो प्रॉमिसिंग है। अब ये फ्यूचर कब आएगा ये कुछ कहा नहीं जा सकता। इन कंपनियों के प्रमोटर्स ने शेयर खाली किए, जनता ने उन शेयर्स को और डीआईआई एफआईआई ऑफ कोर्स उन लोगों ने भी इसको प्रमोट किया। उस हिसाब से अब इन कंपनियों को परफॉर्मेंस देना होगा और उसके बाद कहीं ना कहीं जब 2150 की बात होती है तो उसको कवर करने में काफी ज्यादा समय लगने वाला है और उसके बाद प्रॉफिट की बात होगी। तो हो सकता है कि जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं कुछ उसमें से निकल भी गए हों, लेकिन अगर जो रुके हुए हैं तो वो एक प्रॉमिसिंग फ्यूचर के कारण रुके हुए थे। केवल 615 रुपए में आज के डेट में आपको ये स्टॉक दिखाई देता है। फ्रेंड्स, उसी तरह से एक और प्रॉमिसिंग और नए जमाने का स्टॉक zomato. zomato की आप बात करिए तो आपको ये दिखाई देता है पैंसठ रुपए पर। इसकी जो इशू प्राइस थी वो थी छिहत्तर रुपए के आसपास और मैक्सिमम रिटर्न आप देखेंगे 48% का डाउन है। ये इसलिए 48% का डाउन दिखाई दे रहा है क्योंकि ये करीब करीब 125 रुपए पे लिस्ट हुआ था, तो वहां पर तो इसने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। लेकिन सिंस I said कि ये भी एक लॉस मेकिंग कंपनी है और लॉस मेकिंग कंपनी लिस्ट तो हो गई बिकॉज ऑफ उसके फ्यूचर प्रॉमिसिंग रिटर्न्स के कारण, लेकिन जब भी मार्केट में वोलेटिलिटी आती है तो सबसे पहले निशाना किसी कंपनी के शेयर्स पर अगर पड़ता है तो वो होती है लॉस मेकिंग कंपनियां, उनकी पिटाई सबसे ज्यादा होती है और zomato भी उससे दूर नहीं था क्योंकि ये लॉस मेकिंग कंपनी है तो इसकी पिटाई हुई और ये अभी पैंसठ रुपए के लेवल पर आ गया है। और आप अगर देखेंगे 52 वीक लो और 52 वीक हाई देखिए 169 और 50 रुपीस के रेंज में ये स्टॉक चला, 50 रुपए तक ये जा चुका था। तो इन्वेस्टर्स यहां से लॉन्ग टर्म में जो रुके हुए हैं वो इस समय नेगेटिव रिटर्न पर यहाँ पे आके बैठे हुए, जिन्होंने जिनको IPO में भी मिला हुआ है उनके रिटर्न्स भी यहाँ पे नेगेटिव है। अगर जो पहले दिन यानी कि लिस्टिंग गेन में निकल गए तो उनके यहाँ पर फायदा हुआ है। फ्रेंड्स, अगला नाम इस लिस्ट में है policy bazar. PB Fintech company का नाम है और ब्रांड है policy bazar. आज के डेट में इसका जो वैल्यू चल रहा है वो 580 रुपए चल रहा है। और जब बात की जाती है कि इसने रिटर्न मैक्सिमम कितना दिया ऑल टाइम से अगर हम आप कंपेयर करेंगे तो सात सौ बावन रुपए यानी कि छप्पन परसेंट माइनस का रिटर्न दिया हुआ है। 980 रुपए के आसपास इसकी, इसकी IPO की प्राइस थी और वहां से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑल टाइम रिटर्न 56% के आसपास माइनस ये शो हो रहा है। 980 रुपए पर भी जिन्होंने लगाया हुआ है उनका भी रिटर्न यहाँ पे नेगेटिव हो रखा है। कंपनी पॉलिसी बेचती है और वो पॉलिसी वो बेचती है ऑनलाइन तरीके से। अब यहाँ पर इनका जो बिजनेस मॉडल है वो अच्छा है, डायरेक्ट कस्टमर से कांटेक्ट करते हैं और उस हिसाब से रेवेन्यू इनके काफी ज्यादा हो जाते हैं। लेकिन अगेन ये भी एक लॉस मेकिंग कंपनी है, लॉस में चलने वाली कंपनी है, तो इस आधार पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पर भी अभी इन्वेस्टर्स का जो पैसा है उसको ग्रो होने में समय लगने वाला है। कुल मिलाकर के policy bazar ने भी IPO में स्टार्टिंग में लिस्टिंग गेन तो दिया, लेकिन अभी पोजिशनली ये कंपनी अच्छा नहीं काम कर रही है और इन्वेस्टर्स का पैसा उसका portfolio में माइनस ही दिखाई दे रहा है। फ्रेंड्स, इस लिस्ट में अगला जो नाम है वो है Cartrade टेक लिमिटेड का। Cartrade टेक एक ऐसी कंपनी है जो कि सेकंड हैंड कार के में डील करती है। छह सौ बारह रुपए, छह सौ बारह रुपए इस समय चल रहा है और 59% डाउन है। इसके IPO को करीब 1500 से 1600 के रेंज में लोगों ने सब्सक्राइब किया था। 1500 से 1600 रुपए के रेंज में लोगों ने सब्सक्राइब किया था और आप देख सकते हैं कि ये 612 रुपए, इसका देखिए 460 रुपए इस 52 वीक लो है, 1618 रुपए तक ये गया हुआ है इस एक साल में और इस समय 616 रुपए चल रहा है। यानी कि IPO में जिन्होंने भी लगाया हुआ है और वो सोच रहे थे कि ये IPO में लगाने के बाद ये कंपनी, ये भी नए जमाने का स्टॉक है और ऊपर की तरफ भागेगा, तो उन्हें निराशा हाथ लगेगी। लॉस मेकिंग कंपनी है और उस हिसाब से यहाँ पर भी इन्वेस्टर्स को काफी ज्यादा निराशा हुई है। Cartrade भी उसी रास्ते पर चल चुकी थी। फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करते हैं लार्जेस्ट IPO की, अब तक के शेयर बाजार के लार्जेस्ट IPO की, जो कि बाजार से 21,000 करोड़ रुपए उठाया जिसने। उसके पहले सेकंड लार्जेस्ट IPO हो गया PayTm का। PayTm ने बाजार से उठाया 18,500 करोड़। दोनों ही IPO में जनता को कुछ नहीं मिला सिवाय मायूसी के। अब आप देख सकते हैं कि 904 रुपए के आसपास जो उनका हायर प्राइस बैंड था LIC का, उस हिसाब से इस समय सात सौ बावन रुपए पर यह चल रहा है। 8% के नीचे इस समय रिटर्न दिया हुआ है। LIC जब भी लिस्ट हुई उसने लिस्टिंग गेन भी नहीं दिया। LIC ने लिस्टिंग के दिन से ही नेगेटिव रिटर्न ही दिया हुआ है और अभी तक इन्वेस्टर्स को उसने कोई पॉजिटिव रिटर्न अपने शेयर से नहीं दिया हुआ है। बीच में डिविडेंड की जो न्यूज आई है, डिविडेंड के लिए कोई भी इन्वेस्ट नहीं करता, सभी जानते हैं। लेकिन आप देखिए 918 तक ये गया और उसके बाद सात सौ इक्यावन लो है इनका, अभी सात सौ बावन रुपए पर चल रहा है। तो LIC से भी हमें जबरदस्त तरीके से निराशा हाथ लगी है। फ्रेंड्स, जब भी कोई रिटेल इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं तो वो देखते हैं कि कंपनी क्या है, उसका portfolio क्या है। अब LIC जैसी कंपनियां हो चाहे PayTm जैसी कंपनियां हो, इनका प्रोडक्ट वो यूज करते हैं और उन्हें लगता है कि ये कंपनियां अच्छा करेंगी। लेकिन इन्वेस्टर्स को ये समझना चाहिए कि LIC या PayTm के होने से ही उनके रिटर्न मैक्सिमाइज नहीं हो जाएंगे। कुछ ब्रोकर्स हाउस का कहना है कि LIC एक हाथी की तरह है और एक हाथी डांस नहीं कर सकता। तो डांस, अगर हाथी डांस नहीं कर सकता तो नॉर्मली चल तो सकता है, धीरे धीरे ही चले सही, लेकिन वो चल किधर रहा है, उल्टा चल रहा है। तो क्या हाथी ऐसा है कि जो उल्टा चल सकता है, सीधा नहीं चल सकता? LIC तो एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। अगर हम PayTm की बात करें तो वो तो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी नहीं है। तो उस हिसाब से यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, LIC में प्रॉब्लम सप्लाई की है। ढेर सारे शेयर्स जो है वो बेचे गए हैं सरकार के माध्यम से और वो केवल 3.5% शेयर्स ही बेचे गए हैं। अभी भी सरकार के पास काफी ज्यादा स्टेक है और अगर सेबी के रूल की बात की जाए तो 75% ही प्रमोटर्स के पास होना चाहिए। उस हिसाब से धीरे धीरे और भी शेयर्स बेचे जाएंगे। उस हिसाब से अगर हम देखें तो सप्लाई में कोई भी कमी नहीं है, सप्लाई आती रहेगी और LIC का भी IPO या एफपीओ जब भी आता रहेगा तो उसी तरह से बिहेव कर सकता है जैसे आईआरएफसी में हम देख सकते हैं कि वहां पे बाईस रुपए के लेवल पे ही वो IPO के प्राइस से छब्बीस रुपए के प्राइस से नीचे आपको हमेशा दिखाई देता रहता है। तो फ्रेंड्स, ये एक आई ओपनर थिंग्स है कि बड़े-बड़े IPO पैसा बना के देते हैं, ऐसा तो कभी नहीं दिखाई देता है। रिलायंस पावर ने भी मार्केट से दस हजार करोड़ रुपए उठाए और वहां पर हमें निराशा हाथ लगी। LIC, PayTm और इसके अलावा हम कोल इंडिया का भी देख सकते हैं, वो भी एक ऐसा IPO था जो जिसने मार्केट से काफी ज्यादा पैसा उठाया और इन्वेस्टर्स के portfolio में हमेशा नेगेटिव रिटर्न ही दिया। तो फ्रेंड्स, I hope कि बड़े-बड़े IPO, रिसेंट IPO आप देख, देख सकते हैं कि बड़े-बड़े नाम है इनसे रिलेटेड जुड़े हुए हैं और इन बड़े-बड़े नामों से नहीं होता है, परफॉर्मेंस से होता है। परफॉर्मेंस जो कि उनके बैलेंस शीट में आना चाहिए और बैलेंस शीट में जब तक आप प्रॉफिट नहीं देंगे, बैलेंस शीट में आप प्रॉफिट नहीं देंगे तो आपका शेयर मार्केट में शेयर नीचे ही जाने वाला है, वो ऊपर नहीं जाने वाला है। और इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि रिसेंट IPO ने अपने इन्वेस्टर्स को निराश ही किया है। फ्रेंड्स, I hope कि IPO पर ये जो एनालिसिस है वो आपको अच्छी लगी होगी और आप IPO के बारे में एक अपनी राय कंपनियों को लेकर के और कहां इन्वेस्ट करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए, कहां नहीं करना चाहिए, ये बनाने में सफल रहे होंगे। Thank you so much friends. I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much friends.